यदि दोस्तों किसी पेंशनर की pension Jan Aadhaar family KYC की वजह से कैंसिल हो जाती है या रद्द हो जाती है या बंद हो जाती है, उसको हम पुनः कैसे चालू कर सकते हैं, आज इस video में प्रॉपर आपको बताने वाला हूं। दोस्तों आपको बताइए, Jan aadhar की family kyc आने की वजह से अब प्रॉब्लम्स बढ़ गई है, क्योंकि यहाँ पे Jan aadhar family kyc से आधार वाला डाटा है जो Jan aadhar card के अंदर लिया जा रहा है। आधार कार्ड के अंदर यदि जन्म तिथि कम है और वो पीपीयू के अंदर आ जा रही है, उससे क्या है, पेंशन बंद हो जा रही है। जैसे आपके सामने ही है यहाँ पे एक पीपीयू, स्क्रीन पर भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो ये है वो पीपीयू जिसका वो कैंसिल हो गया, Jan aadhar की family kyc की, उसके बाद में कैंसिल हो गया। तो चलो इस video को शुरू करते हैं कि किस तरीके से हम इसका सोल्यूशन है वो कर सकते हैं। प्रॉपर सोल्यूशन है दोस्तों, यहाँ पे ऐसा नहीं है कि video ओनली लंबा बनाया जा रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके अंदर प्रॉपर सोल्यूशन मैंने बताया है कि किस तरीके से आप पेंशन को पुनः चालू कर सकते हैं, यहाँ पे प्रॉपर तरीका है। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं इस video को बगैर टाइम वेस्ट।
इसके लिए दोस्तों आपको एसएसओ आईडी के अंदर आ जाना है। एसएसओ आईडी के अंदर आने के बाद में यहाँ पे आपको Jan aadhar के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही Jan aadhar के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमें दूसरी वेबसाइट पर ये रीडायरेक्ट कर देगा। तो कुछ इस तरह से रीडायरेक्ट कर देता है। उसके बाद में आपको यहाँ पे इनरोलमेंट पे क्लिक करना है। जैसे ही हमने family यहाँ पे इनरोलमेंट पे जैसे ही हमने क्लिक किया, उसके बाद में यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं। हमें यहाँ पे family kyc पे सिटीजन family kyc के ऊपर क्लिक करना है। यदि ई मित्र कृषक है तो वहाँ पे आपका ऑप्शन आ जाएगा अलग से। उसके बाद में आपकी रसीद संख्या आ जाती है, खोजे पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों खोजे पे क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हैं आधार ऑथेंटिकेशन के लिए बोल रहा है, तो हम ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी सदस्य है वो आ जाते हैं कुछ इस तरीके से आपके सामने। यहाँ पे एक सेलेक्ट, एक सदस्य को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में देख सकते हैं, उसके बाद में ई आधार के ऊपर क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो सीधा आधार ऑथेंटिकेशन के लिए ये चला जाएगा। उसके बाद में ओटीपी भेजे, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों ये काम आप मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब क्या करना है आपको, यहाँ पे आधार ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करनी है। तो दोस्तों मैं आधार ओटीपी एंटर कर देता हूँ। उसके बाद में मान्य करे, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों मैं देख सकते हैं आप यहाँ पे ओटीपी मान्य करे, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं kyc वाला ऑप्शन है वो ओपन हो जाता है। इसके अंदर यहाँ पे सारी डिटेल्स आ जाती है। उसके बाद में नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है। इसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे ekyc इनकी कंप्लीट हो चुकी है, किसी की पेंडिंग नहीं है। लेकिन आप देख सकते हैं ekyc तो इनकी कंप्लीट है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन नज़र आ रहा है, वो ऑप्शन है अपडेट का। अब दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपने आधार कार्ड के अंदर जन्म तिथि वही करवा देनी है जो पहले पीपीयू के अंदर थी। जो पीपीयू था, पीपीयू के अंदर जो पहले जन्म तिथि थी वो आधार कार्ड के अंदर करवा लेनी है पहले। उसके बाद में यहाँ पे आना है और अपडेट, यहाँ पे अपडेट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे अपडेट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, वापस से देख सकते हैं, क्या आप इस सदस्य को इस सदस्य का डाटा अपडेट करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। जैसे मैं यहाँ पे एक सदस्य को अपडेट करने की कोशिश करता हूँ, क्या करते हैं, करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते, ओके पे आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आधार ऑथेंटिकेशन के लिए ये जाएगा। आधार ऑथेंटिकेशन करेंगे, उसके बाद में यहाँ पे देखिए आधार कार्ड नंबर है और ई आधार से हम आधार कार्ड का ऑथेंटिकेशन कर लेंगे। इससे ओटीपी लगाते ही जो हमारी नई वाली kyc थी वो आ जाएगी सीधी। तो आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीका आपको मिल गया होगा, तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि यहाँ पे आपको family kyc के ऑप्शन पे फिर से क्लिक करना है, उसके बाद में अपडेट करना है। इसके लिए आपको पहले आधार कार्ड के अंदर सही करवानी है जन्मतिथि। अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक पीपीयू आपके सामने दिख रहा है, इसके अंदर भी ये एप्लीकेशन है वो कैंसिल कर दिया है। इसके रीजन क्या है, रीजन है not in Jan Aadhaar age criteria, मतलब उस क्राइटेरिया के अंदर आप नहीं आते हो, उस वजह से यहाँ पे रिजेक्ट कर दी है दोस्तों।
अब दोस्तों आधार कार्ड अपडेट हो गया, आधार कार्ड अपडेट हुआ, Jan aadhar card भी हमने kyc कर दी, kyc अपडेट कर दी। तो उसके बाद में आपको करना क्या है, उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको नई पेंशन के लिए अप्लाई करना है। यहाँ पे आपकी पुरानी पेंशन तो वो चालू होने वाली नहीं है, एक बार कोई चीज़ रद्द हो जाती है उसको चालू करना नामुमकिन है। अब आपको क्या करना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर बताता हूँ आपको कौन सी पेंशन है वो पेंशन के लिए आवेदन करना है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, कौन सी पेंशन है वो है लघु एवं सीमांत कृषक पेंशन, इसके लिए ही आपको आवेदन करना है। इसमें क्या है, आय वाला भी झंझट आपका नहीं रहता है, आय भी अनलिमिटेड होती है, आय जितनी होगी, आ, जितनी होगी चलेगी। इसके अंदर देख सकते हैं यदि मुख्यमंत्री वृद्धजन के लिए आप अप्लाई करते हैं तो अड़तालीस हज़ार ही आय है। आप देखिए किसी की अब Jan aadhar के अंदर family kyc हो गई, वो सही हो गई, किसी आधार कार्ड के अंदर सही होगी, सब कुछ प्रॉपर है, लेकिन जो है यहाँ पे वार्षिक आय वाला है ये प्रॉब्लम करने वाला है। तो दोस्तों आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा।
आशा करता हूँ कि आपको इस video से जो भी आपकी प्रॉब्लम थी उसका सोल्यूशन मिला होगा। दोस्तों इस video में बस इतना ही, और भी वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।